इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि अगर आपके Tecno Spark eight C mobile phone में इंटरनेट डाटा जल्दी खत्म हो जाता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आप जाएंगे अपने Tecno Spark eight C mobile phone के सेटिंग में, फिर आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा SIM card and mobile network का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर इसमें आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ data setting and data usage का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डेटा सेवर का, तो देखिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर आप यहाँ यूज डेटा सेवर के सामने वाले इस सेटिंग को यहाँ पर क्लिक करके इनेबल कर देंगे, इनेबल कर देना है। फिर आपको नीचे यहाँ अनरेजिस्टर्ड डाटा का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए आप जिस जिस भी ऐप को यूज नहीं करते हैं तो अगर तो अगर उसका डेटा ऑन है तो आप यहाँ से उस ऐप को जो है बंद कर देंगे। जैसे दोस्तों मैं यहाँ पर देखिए जो है कैलकुलेटर को ज़्यादा यूज नहीं करता हूँ, तो हम क्या करेंगे, कैलकुलेटर का डेटा बंद कर देंगे। कैलेंडर को यूज नहीं करते तो हम कैलेंडर का भी डेटा बंद कर देंगे। तो इसी तरीके से आप जो भी ऐप यूज नहीं करते हैं तो उसका डेटा आप यहाँ पर बंद कर दीजिए और जिस ज़रूरी ऐप को आप जो है यूज करते हैं तो उसका डेटा आप यहाँ पर ऑन रखिए। तो इससे क्या होगा कि दोस्तों आपका जो फालतू डेटा ये सारा ऐप आपका जो है खर्च करता रहता है वो बंद हो जाएगा। तो आप यहाँ से जो है आप अपने सिर्फ ज़रूरी ऐप का डाटा ही ऑन रखें जिस ऐप को आप हमेशा यूज करते हैं, बाकी सबका आप यहाँ से ऑफ कर दीजिए। तो ये सेटिंग आपको यहाँ पर कर देना है और ये डेटा सेवर आपको ऑन ही रखना है। तो जब आप ये दो, ये तो जब आप ये दो सेटिंग कर देंगे उसके बाद आपका मोबाइल इंटरनेट डाटा लंबे समय तक चलेगा और आपका और आपका डाटा जो है जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।